ओम नमः शिवाय। आपका स्वागत है मेरे चैनल में। आज मैं आपको पौष पूर्णिमा की पूजा कैसे की जाती है और पौष पूर्णिमा को शाकम्भरी पूर्णिमा भी कहा जाता है, उन सब के बारे में भी बताऊंगी। हिंदू धर्म में पूर्णिमा तिथि बहुत ही महत्वपूर्ण मानी जाती है। ये एक पूर्ण तिथि होती है, पूर्ण तिथि मानी जाती है और हर महीने पूर्णमासी जो होती है पूर्णिमा हर महीने आती है। पौष मास की तिथि को हम पौष पूर्णिमा भी कहते हैं। पौष मास में यदि कोई व्यक्ति पौष मास पूर्णिमा का व्रत करता है, पूजा करता है, उसकी सब मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि पौष मास जो है सूर्य देव की पूजा या उपासना करने का मास होता है, तो इस दिन या फिर इस पूरे माह पौष मास में हमें सूर्य की उपासना अवश्य ही करनी चाहिए। पौष पूर्णिमा पौष पूर्णिमा है ये माह का अंतिम दिन होता है और पौष पूर्णिमा के दिन किसी भी नदी, सरोवर या फिर किसी गंगा नदी वगैरह में हमें अपना स्नान कर लेना चाहिए, जो कि बड़ा ही पुण्यकारी माना जाता है। गंगा स्नान बहुत ही पुण्यकारी माना जाता है। अगर संभव हो सके तो आप गंगा स्नान अवश्य करें। अगर ऐसा संभव नहीं है तो आप घर में ही गंगा जल डाल के, जल में गंगा जल डाल के आप उससे स्नान कर सकते हैं, फिर भी आपको उसका पूरे पूरा पुण्य है जो मिलेगा। पौष पूर्णिमा के पूजन के लिए हमें अब क्या-क्या तैयारी करनी है वो अब जान लेते हैं। इसके लिए सबसे पहले हमें एक चौकी बिछा लेनी है। उसके ऊपर, चौकी के ऊपर लाल या फिर पीला वस्त्र हम उसको अच्छे से बिछा लेते हैं और पुष्प रख देते हैं। और पुष्पों के ऊपर शिव परिवार की जो हमें एक फ़ोटो या चित्र या फिर मूर्ति हमें रख देनी है पुष्पों के ऊपर। और देखिए, जैसा कि हम जानते हैं पूर्णिमा का दिन है, तो पूर्णिमा के दिन जो है हमें लक्ष्मी जी, विष्णु जी की भी हमें पूजा करनी है। शिव जी के साथ साथ, शिव परिवार के साथ साथ हमें लक्ष्मी जी की भी पूजा करनी है। इसके बाद हमें क्या करना है, एक पात्र ले लेना है। आप एक थाली भी ले सकते हैं। तो वहाँ पर एक शिवलिंग रख लीजिए, उस पर श्री हरि विष्णु और माता लक्ष्मी जो है उनको स्थापित करेंगे, उनकी मूर्तियाँ रखेंगे। और अब एक इनके लिए हमें स्वास्तिक उनके नीचे अवश्य बना लेना है, थाली में स्वास्तिक बना लेना है। फिर हमें शिवलिंग और हरि विष्णु और लक्ष्मी जी को वहाँ पर स्थापित कर देना है। और इसके उपरांत हमें एक जल का लो, लोटा ले लेना है और जल का लोटे में हमें गंगा जल अवश्य डाल लेना है। और फिर उसके बाद हमें इनका स्नान करवाते हैं। नमः शिवाय का जाप करेंगे स्नान करते समय और करवाते समय, और आप पंचामृत से भी स्नान करवा सकते हैं। अगर हमारे पास शिवलिंग या फिर माता लक्ष्मी और हरि विष्णु की मूर्तियां हैं, और अगर ये नहीं भी हैं तो अगर हमारे पास तस्वीर है उनकी रखी तो फिर तस्वीर स्वरूप जो है हम जल के छींटे, गंगा जल और जल के छींटे उन्हें लगा देंगे। पूर्णिमा तिथि जो है पितरों के लिए भी मानी जाती है, पितरों का तर्पण भी कर सकते हैं आप। इस दिन पूर्णिमा तिथि के दिन आप व्रत भी कर सकते हैं, या फिर अगर व्रत नहीं भी करते हैं तो आप इस दिन पूजन भी कर सकते हैं। इस पूजन को हम सुबह शाम जब भी आपको समय मिले उस समय कर सकते हैं, लेकिन सबसे उत्तम समय है वो गोधूली बेला के समय, शाम के समय ही इसका उत्तम समय माना गया है। सुबह स्नान आदि करके शुद्ध वस्त्र धारण करके हमें पूजन कर, करना है सबसे पहले तो। तो इस प्रकार से स्नान आदि करके हमें अच्छे वस्त्र पहनने के बाद जो है हमें सबसे पहले सूर्य की उपासना करनी है, सूर्य को अर्घ देना है, क्योंकि पौष मास में सूर्यदेव का जो है बहुत ही महत्व है। सबसे पहले उन्हें सूर्यदेव की पूजा करनी है और उन्हें अर्घ देना है। उसके बाद आप घर के मंदिर में आप साधारण रूप से जैसे आप पूजा करते हैं वैसा कर सकते हैं। सुबह के समय में ही हम अगर हम व्रत करना चाह रहे हैं तो हम संकल्प लेते हैं और हमें पूजा की तैयारी करते हैं और संकल्प लेते हैं कि हमें आज व्रत करना है। और व्रत इसका जो पूर्णमासी या फिर हम बोले सत्यनारायण का व्रत है वो अलग होता है, इनकी कथाएँ जो है अलग होती है। तो फिर हमें इसमें हमें कुछ ज़्यादा कुछ नहीं करना होता है, क्योंकि ये जो व्रत है, जो पूर्णिमा का व्रत है वो ज़्यादा कठिन नहीं माना जाता है। फूल अक्षत लेकर के अब हम क्या करेंगे, हम दिया जलाएंगे और धूप दीप करेंगे अच्छे से और इन देवों को हम टीका लगे लगाएंगे, क्योंकि सर्वप्रथम हमने हमें गणेश जी को टीका लगा देना है। तो इस प्रकार से जो पूर्णिमा का व्रत है वो हमें अपनी क्षमता के अनुसार ही करना है, क्योंकि कुछ लोग इसमें मतलब कि जैसा मैंने बताया कि बहुत ही सरल होता है करने में, इसमें कोई कठिन व्रत व्रतों में नहीं माना जाता है। तो इस समय आप एक समय भोजन भी कर सकते हैं या फिर फल या फिर कुछ भी इसमें ले सकते हैं, निराहार रह के भी ये व्रत किया जा सकता है। तो जो इसकी पूजा विधि है, जो हमें इसकी पौष पूर्णिमा की जो पूजा जो होती है वो हमें गोधूली वेला में करनी होती है, यानी कि गोधूली वेला मतलब शाम को छः या सात सूर्य अस्त होने के बाद ही की जाती है। चंदन से सब देवों को हमने तिलक लगा दिया है। अब हमने पार्वती माता जी हैं उनको और लक्ष्मी जी को हमने सिंदूर से सिंदूर अर्पित किया है और जो सिंदूर बच जाता है उसे हम अपने लगा लेते हैं।
तो पार्वती माता जो है शाकंभरी माता का ही एक रूप है, तो आज हमें उनका भी अवश्य रूप से पूजन करना है। तो इस प्रकार से सबको तिलक लगाने के बाद हमें जो है तिलक लगाया है और सिंदूर भी चढ़ाया है और अपने माथे पे पर भी सिंदूर को लगा लेना है। पौष हो या फिर माघ माह हो तो इन दिनों इन दिनों में जो है तिलों का विशेष महत्व होता है। तिल चाहे काले हो या सफ़ेद हो, तिलों की हमें तिल हमें अर्पित कर देना है और वस्त्र रूपी कलावा भी हमें अर्पित कर देना है। ओम नमः शिवाय पाठ का जाप कर सकते हैं, विष्णु पाठ का जाप कर सकते हैं, किसी भी धर्म ग्रंथ आप इस दिन पाठ या पूजा पाठ या फिर ग्रंथ को पढ़ सकते हैं। पूर्णिमा के दिन आप सत्यनारायण भगवान की पूजा भी करवा सकते हैं, उसकी कथा करवा सकते हैं, जो कि बड़ा ही शुभ होता है। इसके बाद आप जल का लोटा भर के रख सकते हैं या फिर कलश की स्थापना भी कर सकते हैं। तो हम ये साधारण पूजा भी कर सकते हैं इसमें। और पुष्प अर्पित करते हैं, हमारे पास अगर पीले फूल हैं तो उस, उनको अर्पित करते हैं। लाल फूल है तो वो तो और भी अच्छे होते हैं, क्योंकि माता पार्वती और जो लक्ष्मी जी हैं, माँ लक्ष्मी जी हैं, उनको लाल प्रिय बहुत ही प्रिय होते हैं। गणेश जी हैं, उनको गुड़हल का फूल है, वो भी बहुत प्रिय है। तो इस प्रकार से पुष्पों को हम अर्पित करेंगे। लक्ष्मी जी और पार्वती जी को लाल फूल, गणेश जी को दुर्वा और ये जो गुड़हल का फूल है वो अर्पित करेंगे। और जो शिवलिंग है उसके ऊपर हम बेलपत्र, धतूरा या फिर आग के पत्ते हैं उनको चढ़ा करके, उनको अर्पित करके हम उनकी उपासना करेंगे, पूजा करेंगे। और श्री हरि विष्णु जो हैं उनको हमें तुलसी जो है वो अर्पित कर देनी है। इनसे वो उनको बहुत प्रिय है, बहुत प्रसन्न होते हैं। और भोग के रूप में जैसा कि आप जानते हैं कि पूर्णिमा के दिन खीर बनाई जाती है। खीर बनाना बहुत ही शुभ होता है, तो खीर बना सकते हैं। कोई भी ऋतु फल ले सकते हैं हम, संतरा, अमरूद, केला, इस तरह का हमें फल ले लेने हैं। जैसा कि मैंने बताया, माघ और पौष मास में जो है तिल का बहुत ही महत्व होता है। तो तिल से बनी कोई पट्टी या फिर तिल से बनी कोई भी मिठाई हमें यहाँ ले लेनी है। और जैसे ही पूजा समाप्त हो जाती है, पूजा का समापन हो जाते हैं, तो प्रसाद रूप में हमें जो फल हैं, जो तिल से बनी चीज़ें हैं, उनको आपस में बांट देना है। तो इसके उपरांत हमें अपने हाथ में पुष्प और तिल ले लेने हैं और लेने के बाद हमें पुस्तक में से पूर्णिमा की जो कथा होती है वो सुन लेनी है। और फिर जल का लोटा जो भरा हुआ है उसको हमें चंद्रमा को हमें अर्घ्य दे देना है। अगर हो सके तो इस दिन एक छोटा सा हवन भी हमें कर लेना चाहिए। आप घी से हवन कर सकते हैं, गुड़ और तिल की, घी के साथ गुड़ और तिल की आहुति भी सामग्रियों में दे सकते हैं। तो इस प्रकार से हमें सर्वप्रथम गौरी शंकर और फिर नवग्रहों की और शिव जी की हमें इसमें से उपासना करनी है। तो फिर हरि विष्णु भगवान जी और जो लक्ष्मी जी हैं उन, उनके नाम की भी यहाँ पर हमें आहुति दे देनी है। जैसे हमने खीर बनाई है तो खीर को भी हम इसमें अर्पित कर सकते हैं, समर्पित करें, आहुति दे दे सकते हैं। और इसके बाद हमें कपूर से आरती कर लेनी है। जो पौष पूर्णिमा के दिन से ही हमें माघ पूर्णिमा, माघ जो है वो माघ मास है वो आरंभ हो जाता है। माघ मास भी बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। इस दिन इस माह में भी हमें दान आदि बहुत कुछ करना चाहिए। गर्म वस्तुएं, गर्म चीज़ें हमें दान देनी चाहिए। सफ़ेद रंग की चीज़ों का भी विशेष महत्व होता है। आप दाल, चावल या चीनी और सफ़ेद रंग के वस्त्र आदि का भी दान हमें कर देना चाहिए, तो इससे बहुत ही पुण्य मिलता है। इन सब के उपरांत हमें दक्षिणा भी चढ़ा देनी है और दक्षिणा अर्पित कर देने के बाद, चढ़ाने के बाद से हमें चंद्रदेव की पूजन, चंद्रदेव का पूजन करना है और उनको अर्घ्य देना है। और इन सब के पूजन में जो भी कुछ हमसे त्रुटियां हुई है या फिर अनजाने अनजाने कुछ कमी रह गई है तो उसके लिए हमें समय समय याचना भी अवश्य करनी चाहिए। तो इस प्रकार से शुद्ध मन वचन कर्म से हम पौष पूर्णिमा जो है उसका व्रत करें या फिर उसका पूजन कर, करना चाहिए हमें। तो इस दिन हमें जो है पूर्णिमा, पौष पूर्णिमा के दिन हमें जो है दीपदान भी करना चाहिए। दीपदान आप मंदिर में कर सकते हैं, वट वृक्ष या फिर पीपल के पेड़ के नीचे भी आप दिया रख सकते हैं। समी का जो पौधा होता है, पेड़ होता है, उसके नीचे आंवला का जो होता है उसके नीचे हमें दीपक जो है रख देना है। बेलपत्र पर, गौशाला में, चौराहे पर, जहाँ भी आपको इस तरह के जो पवित्र स्थान मिलते हैं आप वहाँ पर दीपदान या दिया लगा सकते हैं, रख सकते हैं। तुलसी जी के पौधे के पास में या फिर चौराहे पर, इस तरीके से हम अनेकों जगह पर जो है अपने दिए लगा सकते हैं, दीपदान कर सकते हैं। और दीपक जो है आप घी के दिए भी जला सकते हैं और तिल के तेल, तिल का महत्व है, ऐसे आप तिल के तेल का भी दिए आप लगा सकते हैं, क्योंकि तिल के तेल भी बहुत ही शुभ माना जाता है। तो इस प्रकार से दान आदि दे करके और पौष पूर्णिमा का जो पूजा विधान है उसको विधि विधान से हमें करना चाहिए। हाँ, आशा करती हूँ आपको ये सब मेरा ये बताई हुई बातें, पूजन, पूजा विधि, दान और दीपदान जो है ये सब कुछ आपको ज्ञानवर्धक लगा होगा, अच्छा लगा होगा। तो इसके लिए लाइक अवश्य करें। ओम नमः शिवाय।